एक समाई था जब भारत में बड़ी संख्या में चीते थे इतिहासी साक्षियों से यह भी पता चलता है कि कई भारते किसान चीते को अपने पालतू जानवर के रूप में रखते थे जो अन्य जानवरों से उनके खेतों की रखवाली करते थे दोस्तों आज की इस वीडियो मे में आपको चीते के बार में पांच रहस्य पताने वाला हूँ नमबर वन आपको जानकर हैरानी होगी कि चीता भारत से प्राकिर्टिक रूप से विलूप्त नहीं हुआ था बलकि A.C.I. चीता पर जाती का सिकार करके उसका सकाया कर दिया गया था नमबर टू चीते के सरीर पर धब्वेदार निसान ही इसकी पाचान है ऐसा मना जाता है कि चीता का ना हिंदी सब्द में चीती से मिला गया है जिसका अर्थ होता है बहुरंगी सरीर वाला नमबर टू एक पूर्व विक्सित चीता का वाजर 15-145 पाउंड के बीच होता है जिसके लंबाई 4 फीट और कंधे तक की लंबाई 2-3 फीट होती है इनकी पुछ आम तोर पर 30 इंचे लंबी होती है नमबर फूर चीता सबसे तेज दोडने वाला जानवर होता है लेकिन बहुत तेज गती से दोडने के बाद भी चीता 300 मीटर से जादा नहीं दोर सकता है 400-600 गज की दूरी के बाद चीता ठक जाता है और उसे अराम की जवरात होती है नमबर फाइब आपको जानकर हैरानी होगी कि अपने तेज गती के लिए जाने वाले चीतों के बारे में यह भी कहा जाता है कि चीते इंसानों पर हमला नहीं करते हैं और यह जानवर आराम करना भी खुब पसंद करता है सो ऐसे ही फाइब पर जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राब करें सेयर करें